क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं कि ए ने कोई वस्तु ए ने कोई वस्तु बी को 25 प्रतिशत लाभ पर, बी ने वह वस्तु सी को 20 प्रतिशत लाभ पर तथा सी ने डी को 10 प्रतिशत लाभ पर बेची। यदि डी ने इसे रुपए 330 में खरीदा हो तो ए ने उसे कितने में खरीद, खरीदा? देखिए इस टाइप का क्वेश्चन एक मैं बता चुकी हूँ। ए ने कोई वस्तु बी को 25 प्रतिशत लाभ पर, ठीक है, बी ने वह वस्तु सी को 20 परसेंट लाभ पर तथा सी ने डी को 10 परसेंट लाभ पर बेची। तो यहाँ हम उल्टा शुरू करते हैं, ए ने उसे कितने में खरीदा? यदि डी ने इसे 330 में खरीदा और डी ने इसे कितने में खरीदा? 330 में। तो ये बताइए डी का ये क्रय मूल्य हो गया, लेकिन सी ने जब इसे बेचा तो 10 परसेंट लाभ पर बेचा। कितने लाभ पर बेचा? 10 परसेंट लाभ पर। तो यहाँ पर अगर हम देखें सी का हमें सबसे पहले निकालना पड़ेगा क्या? इस टाइप के क्वेश्चन पेपर में बहुत पूछे जाते हैं। देखिए, एक दुकानदार चीनी को इस प्रकार बेचता है कि 950 ग्राम चीनी का विक्रय मूल्य एक किलोग्राम चीनी के क्रय मूल्य के बराबर हो, उसका लाभ प्रतिशत कितना है? यहाँ पर एक चीज समझ लेते हैं, पहले क्वेश्चन ही समझ लेते हैं कि एक दुकानदार चीनी को इस प्रकार बेचता है कि 950 ग्राम चीनी का विक्रय मूल्य एक किलोग्राम चीनी के क्रय मूल्य के बराबर है। यानी कि वो जो ग्राहक है उससे पैसा तो वो एक किलोग्राम चीनी का ले रहा है, लेकिन उसको चीनी कितनी दे रहा है? 950 ग्राम। 950 ग्राम चीनी का विक्रय मूल्य बराबर एक किलोग्राम चीनी का क्रय मूल्य। उससे पैसा तो वो ले रहा है एक किलोग्राम का, लेकिन चीनी उसे 950 ग्राम ही दे रहा है। तो ये यहीं पे वो फायदा कितने ग्राम का ले रहा है? 50 ग्राम का। यही उसका क्या हो गया फायदा। प्रतिशत लाभ पूछा गया तो सीधी सी बात है, फायदा कितना ले रहा है? 50 ग्राम। ये फायदा वो ले किस पे रहा है? 950 ग्राम पे। ये फायदा किस पे वो ले रहा है? 950 फायदा हो रहा है भाई, तो कम पे ही तो वो ले रहा होगा, एक, एक हजार ग्राम पे तो लेगा नहीं, 950 ग्राम पे ये फायदा ले रहा है। और परसेंट में निकालना है तो 100 का गुणा कर दिया, जीरो से जीरो, पाँच और एक उन्नीस, सौ बटे उन्नीस। अगर इसे आप बदलना चाहें तो उन्नीस पन्ने पचानवे, पाँच सही पाँच बटे उन्नीस परसेंट।
ठीक है, देखिए अभी पीछे जो ए बी सी वाला मैंने क्वेश्चन लगाया तो सेम टाइप का क्वेश्चन है ये। यदि किसी निर्माता का लाभांश 10% थोक विक्रेता, निर्माता ने थोक विक्रेता को दिया तो थोक विक्रेता का लाभांश 15% तथा फिर फुटकर विक्रेता का लाभांश 25% हो तो उस वस्तु का उत्पादन मूल्य क्या होगा जिसका फुटकर मूल्य, फुटकर मूल्य लास्ट वाली प्राइस मुझे दे दी गई है और सबसे पहले वाली पूछी गई है कि उत्पादन मूल्य निर्माता उसे कितने में बना रहा था। तो वही हम करते हैं बारह सौ पैंसठ, पीछे से चलते हैं, ठीक है। सबसे पहले लाभांश कितना है पच्चीस परसेंट, तो सौ बटे एक सौ पच्चीस इंटू सौ, ये क्या निकल रहा है, यही क्रय मूल्य निकल रहा है। क्रय मूल्य में हमें पता है उल्टा गुणा करते हैं, सौ ऊपर रहता है और जितने का लाभ हानि हो वो नीचे रहता है। सौ बटे फिर क्या हो रहा है पंद्रह परसेंट, तो एक सौ पंद्रह मल्टीप्लाइड बाई सौ बटे एक सौ दस, ठीक है, जीरो से ये जीरो, पाँच दूनी दस पचम पच्चीस, पाँच दूनी दस पचम पच्चीस, पाँच तियो पंद्रह, ठीक है, दो सौ तिरपन में गुणे सौ में गुणे सौ में गुणे दस बटे पच्चीस में गुणे एक सौ पंद्रह में गुणे ग्यारह। देखिए ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस और तीन ग्यारह तिया तैंतीस, ठीक है, तेईस एकम तेईस, तेईस पंचे एक सौ पंद्रह, पच्चीस चकू सौ और पाँच दूनी दस, दो चकू आठ, यानी आठ सौ रुपए। ये क्या है उत्पादन मूल्य, यानी कि निर्माता को ये वस्तु पहले आठ सौ रुपये में पड़ी थी, उत्पादन मूल्य। यहाँ से बस उल्टा चलना शुरू कर दीजिए, पीछे से क्वेश्चन लगते हैं।